दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप HDFC bank credit card के रिवॉर्ड पॉइंट्स को कैश में कैसे रिडीम करेंगे, ठीक है? इसके लिए सबसे पहले आपको एप्लीकेशन को ओपन करना है, यानी कि लॉगिन करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, ठीक है? सबसे ऊपर देखिए लेफ्ट कॉर्नर में मेन्यू का ऑप्शन आ रहा है, इस पर टिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है पे का, इस पर सिलेक्ट करना है आपको। पे में आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, यूपीआई पेमेंट, मनी ट्रांसफर। इसके बाद एक ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे कार्ड्स का, ठीक है, इस पर टिक करेंगे। आपके पास HDFC bank के जितने भी क्रेडिट कार्ड होंगे, एक दो तीन चार, सारे के सारे आपके सामने शो हो जाएंगे, ठीक है। तो हमें जो जिस क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम करना है वो है हमारा वीज़ा मिलेनिया, ठीक है, जो सबसे ऊपर आ रहा है, इस पर सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपके क्रेडिट कार्ड की सारी डिटेल आपके सामने शो हो जाएगी, ठीक है। सबसे नीचे देखिए गेट स्टेटमेंट के नीचे रिवॉर्ड पॉइंट्स, यानी कि आपके पास जितने भी अवेलेबल रिवॉर्ड पॉइंट्स हैं वो आपके सामने शो हो जाएंगे। तो तीन हज़ार तीन सौ तीस रिवॉर्ड पॉइंट है मेरे पास। इसके बाद नीचे आएंगे, इन रिवॉर्ड पॉइंट्स को रिडीम करने के लिए ऑप्शन आ रहा है एक रिडीम रिवॉर्ड पॉइंट्स, ठीक है। एक्शन में आपको नीचे आके देखना है, ये आपको ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, इस पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद आप HDFC bank के रिवॉर्ड पॉइंट्स वाले ऑफिशियल पेज पर आ जाएंगे, ठीक है। सबसे ऊपर देखिए आपके कार्ड की डिटेल आ रही है, इसके बिल्कुल बराबर में अवेलेबल रिवॉर्ड पॉइंट्स यानी कि तीन हज़ार तीन सौ तीस रिवॉर्ड पॉइंट आपके यहाँ पे शो हो रहे हैं, ठीक है। सबसे नीचे देखिए चार ऑप्शन आ रहे हैं, product and vouchers, insta vouchers, cash और एयर माइल्स, ठीक है। काफ़ी लोगों का मेरे पास कमेंट आ रहा है कि भी हमारे पास तो HDFC bank का क्रेडिट कार्ड है, लेकिन हमारे पास ये वाला ऑफर नहीं आ रहा, यानी कि ये वाली स्कीम नहीं शो हो रही कि हम कैश में रिडीम करेंगे अपने रिवॉर्ड पॉइंट को। तो मैं आपको एक बात क्लियरली समझा देता हूँ, कुछ क्रेडिट कार्ड्स के ऊपर अलग स्कीम होती है और कुछ के ऊपर अलग स्कीम होती है। तो मेरे पास जो कार्ड है वो है वीज़ा मिलेनिया क्रेडिट कार्ड, इसके ऊपर कैश रिडीम का ये ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। लेकिन आपके पास कौन सा क्रेडिट कार्ड है वो हमें नहीं पता, तो आपको अपने क्रेडिट कार्ड वाले जब इस सेक्शन में आएंगे आप रिवॉर्ड पॉइंट वाले, तो यहाँ पे शो हो जाएगा। अगर कैश का ऑप्शन नहीं आता तो आपके कार्ड के ऊपर ये वाला ऑप्शन यानी कि ये वाली स्कीम नहीं है, ठीक है ना। तो आप इसका क्या कर सकते हैं, वाउचर्स वगैरह ले सकते हैं। दो तरह के वाउचर्स आ रहे हैं, इंस्टा वाउचर और प्रोडक्ट एंड वाउचर्स, ठीक है। तो मैं आपको जो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ कैश को कैसे रिडीम करना है वो बताने वाला हूँ, ठीक है। तो हमारे कार्ड के ऊपर तो ये वाला ऑप्शन आ रहा है कैश वाला, तो मैं आपको कैश वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट करके आगे बढ़ के दिखा देता हूँ। रेडी टू रिडीम कैश, तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है अवेलेबल पॉइंट आपके पास तीन हज़ार तीन सौ तीस हैं, और अगर आप इन्हें कन्वर्ट करेंगे रुपीस में यानी कि कैश में, तो इंडियन करेंसी के हिसाब से पूरे तीन हज़ार तीन सौ तीस आपको रुपये यहाँ पे मिलने वाले हैं। यानी कि यहाँ पे हमारा जो एक पॉइंट है वो पूरे एक रुपये के बराबर है। तो नीचे आएंगे थोड़ा सा, यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कि आपको कितने रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम करना है, ठीक है, उसका अमाउंट आपके सामने शो हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं एंटर कर देता हूँ हमें कितने रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम करना है। तो मैंने सारे के सारे रिवॉर्ड पॉइंट यहाँ पे एंटर कर दिए, यानी कि तीन हज़ार तीन सौ तीस रिवॉर्ड पॉइंट मेरे को सारे के सारे यहाँ पे रिडीम करने हैं। तो मेरे को प्रोसीड वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट करना है। तो देखिए यहाँ पे जो रिवॉर्ड पॉइंट है वो हमारे कन्वर्ट हो गए पूरे तीन हज़ार तीन सौ तीस रुपीज़ में। मेरे को प्रोसीड वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे एक पॉपअप आ गया, cash redemption, the maximum reward point for cash back that can be redeemed per month तीन हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मेंशन है कि आप एक महीने में यानी कि हर महीने आप केवल तीन हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट को ही रिडीम कर सकते हैं, जबकि मेरे तीन हज़ार से ऊपर हो रहे थे तीन हज़ार तीन सौ तीस, ठीक है। तो इसे ओके करके बैक आएंगे।
तो मैंने यहाँ पे वापस से एंटर करे हैं केवल तीन हज़ार पॉइंट्स, ठीक है, जिन्हें मैं प्रोसीड करूँगा तो तीन हज़ार रुपीज़ होते हैं। अब वापस से प्रोसीड करेंगे तो देखिए अब की बार ये हो गया। तो यहाँ पे शो हो रहा है, देखिए यहाँ पे हमारा card number, current available point तीन हज़ार तीन सौ तीस, हम कितने पॉइंट रिडीम कर रहे हैं तीन हज़ार, और जो अमाउंट हमें मिल रहा है वो तीन हज़ार ही मिल रहा है। ओके, ड्यूरिंग द सेटलमेंट इस पर टिक करेंगे, ब्लू टिक पे, नीचे आएंगे रिडीम नाउ पे टिक करेंगे, कंफर्म कैश रिडीम्पशन ऑर्डर, ठीक है, तो हमें कंफर्म करना है। देखिए लिखा हुआ आ गया your cash redemption request for rupees three thousand is taken up to processing, ठीक है। आपको यहाँ पे ऑर्डर नंबर मिल जाएगा, इस ऑर्डर नंबर को आप ट्रैकिंग वगैरह पे भी कर सकते हैं, यानी कि आप इनकी वेबसाइट पे जाके भी इसे ट्रैक कर सकते हैं और टोल फ्री पे भी इसे ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है। मैक्सिमम तीन या चार दिन का समय लगता है। आपके क्रेडिट कार्ड की जो लिमिट होती है ये तीन हज़ार रुपये वहाँ पर आपके ऐड हो जाएंगे, ठीक है। इसी को हम कैश रिडीम्पशन बोलते हैं। अगर आपके पास ये वाला क्रेडिट कार्ड नहीं है तो आपको वाउचर्स वगैरह रिडीम करने का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। काफ़ी लोगों को ये नहीं पता कि कौन से क्रेडिट कार्ड पर क्या ऑफर आता है, तो अगर आपके पास कोई और क्रेडिट कार्ड है तो आप लोग उसे टोल फ्री पे कॉल करके चेंज भी करा सकते हैं, ठीक है। सबसे बेस्ट क्रेडिट कार्ड यही है जिसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताने वाला हूँ, ठीक है। वीज़ा मिलेनिया क्रेडिट कार्ड, इसमें आपको क्या बेनिफिट्स मिलेंगे? सबसे अच्छी बात है कि एक रिवॉर्ड पॉइंट के बदले आपको पूरे एक रुपये मिलते हैं। प्लस आपको क्या करना है, अगर आप इस कार्ड को अप्लाई कर देते हैं ऑनलाइन या फिर इस कार्ड को अपना अपडेट करा लेते हैं, कन्वर्ट करा लेते हैं, तो उस दौरान आपको एक चीज़ कंफर्म करनी है कि आपके पास एक ऑफर और आना चाहिए कि हर तीन महीने यानी कि एक साल के अंदर टोटल चार वाउचर मिलते हैं। तीन महीने के अंदर एक लाख रुपए की ट्रांजेक्शन कर लेता हूँ तो मेरे को फ्लिपकार्ट का एक हज़ार रुपये का वाउचर मिल जाता है, यानी कि अमेजन का भी मिल जाता है, फ्लिपकार्ट का भी मिल जाता है, और भी काफ़ी सारे बिग बास्केट वगैरह का यहाँ पे ऑप्शन मेरे को मिल जाता है, ठीक है। यानी कि सबसे बेस्ट पार्ट ये है रिवॉर्ड पॉइंट का कि एक रुपये का रिवॉर्ड पॉइंट हमारा एक रुपये में कन्वर्ट हो सकता है। यानी कि मान लीजिए मेरे क्रेडिट कार्ड की लिमिट एक लाख रुपये है जो मैं हर महीने यूज़ करता हूँ, तो मेरे को हर महीने एक हज़ार रुपये का यहाँ पे रिवॉर्ड पॉइंट मिलने वाले हैं, ठीक है ना। यानी कि एक साल के अंदर मेरे को बारह हज़ार रुपये के रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे और जो एक एक हज़ार रुपये के चार वाउचर मिल रहे हैं वो प्लस ऐड हो जाएंगे इसके अंदर, यानी कि सोलह हज़ार रुपये का इस कार्ड में मेरे को बेनिफिट मिलने वाला है, ठीक है दोस्तों। मेक श्योर आपको इस कार्ड से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होंगी। अगर आपके पास कोई और कार्ड है आप इसे अपग्रेड करा सकते हैं। प्लस इस कार्ड के जो भी रिडीम्पशन जो प्रोसेस था वो मैंने आपको डिटेल में समझा दिया, ठीक है दोस्तों। इसके बाद जो हमारे पास अवेलेबल रिवॉर्ड पॉइंट्स हमारे तीन सौ तीस आ रहे हैं, जिन्हें मैं नेक्स्ट मंथ आपको रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम करके दिखा दूंगा, ठीक है। फिलहाल जो आज का जो हमारा टॉपिक था वो हमारा था HDFC bank credit card के रिवॉर्ड पॉइंट को कैश में कैसे रिडीम करना है, वो मैंने आपको बिल्कुल क्लियरली समझा दिया और दिखा भी दिया, ठीक है। एक महीने के अंदर आप मैक्सिमम तीन हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट को रिडीम कर सकते हैं। बाकी आपको क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड पॉइंट को कैश में रिडीम करने से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में। तो guys thanks for watching this video, subscribe this channel.